नमस्कार दोस्तों मैं स्क लॉजर सचिन स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ आपका आपके अपने चैनल एस्ट्रोइड वाइट पर कैसे हैं आप सब उमीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे खुश होंगे परसन्न होंगे और जीवन में आनंद ही आनंद होगा मैं फिर लेकर हाजिर हूँ आपके लिए एक बहुत रोचक महत्पूर्ण और आपके जीवन से जुड़ी हुई एक ऐसी जानकारी जिसका इंतजार आप सभी को होता है और आप सभी लोग चानना चाहते हैं कि वह दिन वह वर्ष या वह समय कौन सा होगा जब मेरा भाग्य उद्धै हो जाएगा तो यदि आप कुम्बराशी के जातक जातिका हैं बहिला या पुरुष हैं और आपके मन में भी यह इच्छा है कि कौन सा वर्ष मेरे लिए सबसे ज़्यादा भाग्य शाली रहेगा कौन सा वर्ष मेरे भाग्य उद्धै का कारक होगा तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कौन कौन से वह वर्ष होंगे जो आपके लिए बहुत ही बेहतिन परिणाम लेकर आएंगे इसके अलावा बहुत सारी जानकारियां और भी दूँगा शुप अंक शुप दिन और कौन सा वह उपाय है जिसको करने से आपको विशेश सफलता प्राप्त हो सकती है जो शैर अभी तक आपको ना मिली हो तो चलिए शुपारम करें उससे पहले आप सभी लोग चैनल को सस्क्राइब जरूर करें और घंटी वाले निशान को जरूर दबादें ताकि इन सभी जानकारियों को आप समय समय पर प्राप्त करते रहें जब भी हम किसी को कुणली दिखाते हैं या हाथ दिखाते हैं तो हमारा पहला प्रश्ण होता है पंडी ची ये बताइए हमारा भाग यूदर कब होगा कब हम जीवन में सफलता पाना शुरू कर देंगे अभी हमारा समय हमारे साथ नहीं है कौन सा वह साल होगा आपके जीवन में जिसमें हमें हर प्रकार की सफलता और सुख प्राप्त होंगे या कब वो काम्यामी का दौर शुरू होगा जब हमें पीछे मुणकर नहीं देखना पड़ेगा जिस समय में भाग की हमारे साथ होगा कब वह समय आएगा जब जीवन में चले आ रहे दुख और कष्ट समाप्त होंगे और शारिरी कष्ट में समाप्त होंगे पैसों से जुड़ी कोई समस्या नहीं होगी भाग की उदे से पहले और भाग की उदे के पास जमीन आस्मान का अंतर होता है आपके चीवन में सुखो में परिवर्तम में यह जो जानकारी है मुलांग के अधार पर भी है और ग्रफों के अधार पर भी है आपकी राशी का स्वामी है शनी जो बहुत ही धीनी गती से चलता है जिसे सूर की परिक्रमा लगाने में लगबक 30 वर्ष लग जाते हैं और एक राशी में लगबक यह धाई वर्षों तक रह होते हैं तो आपको पीछे मुणकर नहीं देखना पड़ता है लेकिन जब शनी भागयोदे कराते हैं तो आती गरीब व्यक्ति को भी करोड़ पती अरभ पती लख पती जो भी वो काम करते हैं उसमें विशेश और बहुत बड़ी सफलता दे देते हैं तो शनी इस काम में परशान रखते हैं बहुत ही दिकते देते हैं और यह आपके कर्मों के अधार पर होता है लेकिन जब देते हैं तो कोई भी कभी नहीं छोड़ते हैं पूरा पूरा देते हैं इतना देते हैं कि जीवन में जितने भी कष्ट और दुख आपने झेले हैं बिमारिया झेली हैं परशान के अचेली है, वह एक पल में समाप थो जाती है और जीवन में सिर्फ खुशाली परसंता आपको दिखाई पड़ती है तो चलिए, अब और भी जानकारी आपको देते हैं जो आपड़ों के अधार पर होगी अब जानते हैं किन-किन वर्षों में हो सकता है आपका भाग क्यों दे तो ध्यान से सुनिएगा, नोट कर लीजिएगा आपका विवा अधिकतर विलम में से होता है 39-35 वर्ष की आयों में आपका विवा संपन्य हो जाता है यदि आपकी कुंडली में कोई भी दोश ना हो तो अगर कोई दोश नहीं है तो आपका विवा 39-35 वर्ष की आयों के बीच में हो जाता है 39 साल के बाद ही आपके पास अच्छे विवा प्रस्ताव आते हैं एसा नहीं कहूँगा कि वीच में विवा प्रस्ताव नहीं आते हैं, आते हैं लेकिन अधिक तर 90-पृस चांस में देखा गया है कि विवा विलंब से होता है और विवा होने में सिर्फ शनी का ही योगदान नहीं है, अन्द ग्रहों का भी योगदान रहता है यदि कोई और ग्रहे आपके जीवन में बहुत अच्छे पैडाम दे रहा है तो हो सकता है आपका विवा अति शीक्र हो जाए लेकिन यहां पर मैं दो बाते जोड़ना चाहूंगा जब भी आपका विवा विलंब से होता है देर से होता है तो आपका विवाहिक जीवन लंबा चलता है और सुखत रहता है शीक्र विवा होने पर कुछ कट नहीं है आपको भविश्य में देखने को मिल सकती है तो जल्द बाजी ना करें और परिशान भी नहों यदि आपका विवा अभी तक नहीं हुआ है और आपकी अभी उमर थोड़ी छोटी है तो आपका विवा बड़ी उमर में होगा इस पार को आप नोट कर ले अब जिनका भाग यूदे अभी तक नहीं हुआ है अभी तक नहीं हुआ है जब से आप ये वीडियो देख रहे हैं तब से पिशली तारीखों की बात मैं नहीं कर रहा हूं आगे आने वाली तारीखों की बात कर रहा हूं तो जिनका भाग यूदे अभी तक नहीं हुआ है तो उनके लिए 2024, 2035, 2042 और 2051 बहुत ही शुख रहेंगे तो अब इस बात को आप समझ दीजे तो आगे आने वाला जो वर्ष है वो 2024 है जो बहुत नजदीक है अब आपकी उम्र कोई सी भी हो तो 2024 में आपके लिए कुछ विशेश सफलता चुपी हुई है इनमें कोई ना कोई ऐसी चीज़ चरूर होगी जिसको आप जीवन पर याद रखेंगे आपके लिए शुख तारीक होँगी 8 तारीक 17 तारीक और 56 तारीक हर महीने की आपके लिए सोब बार और भरस्ततिवार का दिन शुख रहेगा और विशेश शुख दिन रहेंगे बु कुंडली की विवेचना जरूर करा हैं हम आपकी कुंडली को देखकर बताएंगे कि इसमें क्या परशानी है और यदि आप चाहते हैं कि आपको कोई शॉटकट बता दिया जाए तो शॉटकट यह है कि आप पंच धातू का छला ये लोहे का छला पहन सकते हैं लेकिन मैं आ आपको हमारे संस्थान में मिल जाएंगे आप इनको पहन कर लापराप्त कर सकते हैं और या बहुत पहने नहीं हैं या बहुत ही कम दामों में उपलब्त हैं तो चलिए उमीद करता हूं कुंडराशी वाले इन तारीकों को याद रखेंगे और इन तारीकों में उनके साथ बहुत कुछ बहतर होगा और प्रसंता पाएंगे खुश रहेंगे और चैनल को ऐसे ही आप लोग देखते रहें और आपका प्यार हमें मिलता रहे हर योग नवाश्वाल